Hello friends, welcome to my channel. आज मैं एक बहुत ही खूबसूरत toran patti लेके आई हूँ। तो बहुत ही सुंदर हमने बनाया है। देखिए, हम दोनों साइड से मैं दिखा रही हूँ इसको। अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाला हर वीडियो आप देख सकें। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चैन बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे एक चैन बनाया, ये दो, तीन, चार, तो हमें चार चैन लेना है दो राउंड ऐसे क्रोशिया में। और फिर हमें यहाँ से नीचे से ऐसे धागे को निकालना है और दो फंदे करके हमें इसको बंद कर देना है, दो दो फंदे इस तरीके से। अब इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमने एक सिंगल क्रोशिया बनाया, दो सिंगल क्रोशिया, ये तीन, ये चार, पाँच, छः, सात, ये आठ। तो एक साइड में हमें आठ सिंगल क्रोशिया बना लेना है। इसके बाद हम ये दूसरे साइड भी आठ सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तो हमने यहाँ पे आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया है। अब इसके बाद हमने जहाँ से स्टार्ट किया था वहीं से हम इसको बंद कर देंगे इस तरीके से। अब इसके आगे हम दूसरा धागा लगाएंगे। तो पहले हम धागे को जोड़ लेंगे।
इसको हमें बंद कर लेना है इस तरीके से और टाइट कर लेना है धागे को। और थोड़ा सा हम धागे को खींचेंगे इस तरीके से और ऐसे क्रोशिया में लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ जो चैन बनाया है ये वाला सेकेंड वाले में हमें बनाना है फर्स्ट छोड़ के। तो हमने एक बार निकाला उस फंदे में से, ये दो बार, तीन, चार, ये पाँच। तो हमें पांच बार इसे क्रोशिया में लेना है। इसके बाद हम इसको तीन पार्ट बनाएंगे इस तरीके से। अब इसको हम बंद कर देंगे। फिर दूसरे वाले में हम बनाएंगे तो यहाँ पर भी हम बंद कर देंगे। ऐसे हम तीसरे को भी बना लेंगे। तो इसे भी हमने बंद कर दिया है। इसके बाद हमें इसे नीचे की साइड से घुमा लेना है ऐसे, ये हमारा उल्टा साइड है। और फिर हमें फर्स्ट छोड़ के सेकेंड वाले में यहाँ पे इसी में से हमें धागे को खींचना है इस तरीके से। तो पांच राउंड हम इसे क्रोशिया में लेंगे और इसको हम तीन पार्ट बनाएंगे। और इसको बंद करते हुए हम जाएंगे आगे, इसको भी हम बंद कर देंगे। लास्ट में हमारा दो फंदा बचेगा, इसको भी बंद कर देंगे। इसके बाद हम सीधा साइड कर लेंगे इसको इस तरीके से। फिर धागे को हमें छोड़ देना है। ये दूसरा वाला धागा हम लेंगे। अब इसके अंदर हम चैन बनाएंगे। तो हमने एक बनाया, दो, तीन, ये चार। अब दो राउंड हम क्रोशिया में लपेटेंगे और फिर नीचे वाले फंदे से इसमें से हरे वाले में से हम धागे को निकालेंगे और दो दो फंदे हम इसको बंद करते हुए जाएंगे। अब इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, जैसे हमने अभी नीचे वाला वो बनाया था उसी तरीके से। तो आठ सिंगल क्रोशिया हम इसमें बनाएंगे। तो ये हमने आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया है। इसके बाद धागे को हमें नीचे की साइड से लेना है यहाँ से, और ये जो हरा वाला यहाँ फंदा था उसी के अंदर से हमें धागे को ऐसे निकाल लेना है। फिर आगे की साइड हम चैन में बनाएंगे आठ सिंगल क्रोशिया।
आप वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए बनाना। ये हमने बना लिया। इसके बाद हम जहाँ से स्टार्ट किए थे वहीं से हम धागे को निकाल के इसको बंद कर देंगे इस तरीके से। और फिर हम धागे छोड़ के दूसरा धागा लेंगे। ये दूसरा वाला धागा हम लेंगे। अब इसको हमें इसमें जोड़ लेंगे। धागे को हमें थोड़ा खींचना है इस तरीके से और क्रोशिया में एक राउंड इसे <clears throat> लपेटेंगे। इसके बाद हमें सेकंड वाले में, फर्स्ट वाले में चैन छोड़ के सेकंड वाले में यहाँ पे हम बनाएंगे। देखिए यहाँ पे तो हमें यहाँ पे पांच राउंड ऐसे क्रोशिया में निकालना है। इसके बाद हम इसको तीन पार्ट बनाएंगे। और इसको हमें घुमा लेना है। यहाँ छोड़ के हम दूसरे वाले में धागे को निकालेंगे पांच राउंड ऐसे। और इसका हम तीन पार्ट बना लेंगे। ऐसे बंद करते हुए इसको बनाते हुए जाना है। लास्ट में दो बचेगा, इसको भी हम बंद कर देंगे और फिर हम इसको सीधा कर लेंगे। तो इसी तरीके से ये बनेगा। तो देखिए हमने इसको बना लिया है। इसकी लंबाई आप अपने अनुसार रखें, जितना लंबा आप बनाना चाहें। तो बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा बना है। देखिए अभी इसके आगे हम और बताएंगे। तो हम देखिए यहाँ पे चैन बनाएंगे। तो हमने एक बनाया, दो, तीन, ये चार। चार चैन बनाने के बाद एक राउंड से क्रोशिया में लेंगे हम डबल क्रोशिया बनाने के लिए बीच से यहाँ से धागे को निकालेंगे और हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हमने बनाया। इसके बाद हम इसके अंदर चैन करेंगे। तो हमने एक बनाया, दो बनाया, ये तीन चैन, और फिर हमें डबल क्रोशिया बना लेना है उसी फंदे में से नीचे वाले, हाँ यहाँ से हम इसको डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही फंदे में से दोनों बना लेना है, बीच में हम तीन चैन रखेंगे। फिर आगे की साइड हम चैन बनाएंगे। तो देखिए हमने एक बनाया, दो, तीन, ये चार, तो हमें चार चैन रखना है। और यहाँ जो फर्स्ट हमने ये पार्ट बंद किया था उसी के अंदर हम सिंगल क्रोशिया से इसको बंद करेंगे। तो हमने इसमें दो सिंगल क्रोशिया बना लेना है। तो हमने एक बनाया, ये दूसरा। अब इसके आगे हम चैन बनाएंगे। तो हमें यहाँ चार चैन बना लेना है और ये जो डिज़ाइन है इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे बीच में। तो यहाँ पे हमने डबल क्रोशिया बना लिया है। अब इसके बीच में हम तीन चैन रखेंगे और फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे उसी के अंदर एक ही फंदे में से दोनों बना डबल क्रोशिया बना लेना है इस तरीके से। तो आगे हम ऐसे ही इसको बनाते हुए दोनों साइड जाएंगे। तो देखिए हमने दोनों साइड इसको बना लिया है। अब इसके आगे हम बताएंगे। चैन हम बनाएंगे तो हमने यहाँ पे देखिए डबल क्रोशिया में बनाना है। एक चैन बनाने के बाद हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमने एक डबल क्रोशिया बनाया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो हमें यहाँ पे नौ डबल क्रोशिया बना लेना है इस फंदे के अंदर। और जो हमने ये दो सिंगल क्रोशिया बनाया है इसी के अंदर हमें बीच में सिंगल क्रोशिया बना लेना है। इसको हमें बंद कर देना है इस तरीके से। फिर आगे हम ये जो तीन चैन हमने बनाया है बीच में इसी के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके अंदर हम नौ डबल क्रोशिया बना लेंगे।
बनाना बहुत ही आसान है, बस आप ध्यान से देखें वीडियो को। तो हमने ये बना लिया है। इसके बाद हम सिंगल क्रोशिया के अंदर इसको बंद कर देंगे। तो इसी तरीके से हम इसको आगे और बना लेंगे हर फंदे में। तो देखिए हमने एक साइड का बना लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हम नीचे वाला भी साइड आगे बना लेंगे। तो देखिए हमने इसको बना लिया है दोनों साइड का। toran patti हमारी बन के कंप्लीट हो गई है। देखिए कितना सुंदर बना है। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारी toran patti आपको कैसी लगी। मिलती हूँ अगली वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ। Thank you.